सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेनिंग न्यूज चानल को और बेल आइकन को दबाई ये लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले पाने के लिए मन्यवर मैं आर्पियन सिंग का धन्यवाद करता हूँ इन्होंने कुछ फैक्ट रखे जिसे कारण मुझे कम बोलना पड़ेगा एक मनोद जादी ने और गुलाम नभी आजाद साबने दोनोंने एक बड़ी आपत्ती दर्ज के कि हम नहरू जी के बारे में देश की जन्ता में अपप्रचार करना चाहते कुछ गलत भ्रांतिया गलत सोच खड़ी करना चाहते हैं यह ठीक सोच नहीं हो मनोद मैं कड़े सब्दों का भी उपयोग कर सकता हूं मगरे सदन है इसलिए कहता हूं यह ठीक सोच नहीं है हम नहरू जी के बारे में कोई घलत विचार देश की जन्ता के बारे में खड़ा करना नहीं चाहते हैं देश की जन्ता को गुम्राबी करना नहीं चाहते हैं ना यह हमारा मकसद है ना हो सकता है परंटु एक बात है इतियास की भुलों से जो देश नहीं सिकते हैं उनका सचा होनी चाहिए और इत्यास की धूलों से सब्सक्राइब गुलाम नभी साब ने बड़ी लंबी बात करी अच्छी भी करी कुछ तो मेरा भी ज्यान वर्दन हो गया जो उन्होंने कहा उसमें काफी चीज़े मुझे भी मालूम नहीं थी आज पहली बार पड़ी और उसको चाहिए समिल्क को समदने के लिए मगर गुलाम नभी साब मकबूल सिर्वानी हो ब्रिगेडियर उस्मान हो यह आप एक नाम बुल गए ब्रिगेडियर राजिंदर सिंग हो जो महराजा की सैना के ब्रिगेडियर थे जो सहीद भी हुए और सालों तक पूरे साल लड़ते र चाहे मक्बूल सिर्वानी हो çह ब्रिगेडिये रुस्मान हो चाहे ब्रिगेडिये रागवलो इन्होंने इस देश के लिए सर्वोच बलिदान दिया है अपना खुनका कत्रा-कत्रा बहां दिया है वादियों के लिए उर कोई भाव नहीं हो सब आपने कहा पुरा साल 30 प्रकार से की स्तारिकों की स्तारिकपों सेना जित्ती गई जित्ती गई जित्ती गई यह सब मैं जानता हूं मगर मुझे एक बात बताईए साब कि ये जितने का सिलसिला अभी बाकी था और एक चानिवारी 1949 को अभी एक तिहाई कास्मिर पाकिस्तान के कबजे में था और आपने सिस्पायर क्यों कर दिया इसका जवाब मैं नहीं पूरता पूरा देश पूरता है इतियास पूरता है और पूरता है रेकिस डहिए होड़े होता है अगर एक तशींसंपाय नहीं हुआ होता तो फ्तिस और जाने न कहीं है इसका मूल रूट कौर्जर वो सीच होसित समय था सरदार पटल नहां वोलते थे हम क्यों गए झाल झाल झाल